नमस्कार विद्यार्थियों, आपका स्वागत है आपके अपने vedika_classes के यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे 2nd year engineeringdrawing electrical gourp के लिए मॉडल पेपर सेकंड की, जो आपका जुलाई 2000 का 17 का जो एग्ज़ाम पेपर है उसका सॉल्यूशन मैं आपके लिए लेके आया हूँ। क्योंकि जैसे आप सभी को पता है, ज़्यादातर विद्यार्थियों की बैक ड्राइंग के अंदर लगती है, जब प्रैक्टिस न होने की वजह से या पता नहीं होता एग्ज़ाम में कैसे क्वेश्चंस आएंगे, तो उन्हीं की चलते मैंने मॉडल पेपर सॉल्व करवाया। मॉडल पेपर एक पहले सॉल्व करवा दिया गया है, जो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। ये आपका अपना आज का सेकंड मॉडल पेपर है अपना। तो देखिए, सबसे पहले अपन देखिए अपना क्वेश्चन पेपर किस प्रकार से आता है। तो देखिए, ये जैसे आप स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है, सेम ऐसा ही पेपर आया था 2017 के अंदर जुलाई में। देखिए, इसका अंक भार था आपका 75 नंबर का, 4 घंटे का टाइम आपको दिया गया था। ठीक है विद्यार्थियों, और क्वेश्चनों की संख्या देखें तो अपने क्वेश्चनों की संख्या थी 4। पहला क्वेश्चन जो अपन देखें, इसमें लिखा है अपना drawing of rotating magnetic field in three phase induction motor, यानी थ्री फेज मोटर होती है उसके अंदर जो थ्री फेज का रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होता है उसका डायग्राम बनाना था, और इसका अंक बाहर है अपने 15 अंक का। दूसरा क्वेश्चन देखें, उसमें लिखा हुआ है अपने draw a tracking of panel wiring diagram of an alternator, इसका अंक बार 20 अंक। तीसरा क्वेश्चन देखें तो draw a single line diagram sub station feeder, इसका भी अंक बार 20 अंक। चौथा क्वेश्चन देखें तो draw a layout of machine control panel, अंक बार 20 अंक का। चार क्वेश्चन है और प्रत्येक का अंक भार अलग अलग है। तो विद्यार्थियों, अगर आप इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए आप व्हाट्सएप और टेलीग्राम से हमसे जुड़िए, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाया जाएगा। देखिए, तो इसका सॉल्यूशन देखें तो मैं वन बाय वन मैं आपको इसके सॉल्यूशन दिखाऊंगा। आप प्रैक्टिस करने के लिए क्या करना, जैसे पहले का आंसर है थ्री फेज इंडक्शन मोटर का रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड, तो ऐसा डायग्राम बनता है। तो आप अपनी जो रफ कॉपी है एक बार या ड्राइंग शीट है उस तरीके से इसकी प्रैक्टिस करते रहिएगा, ठीक है। और ये जो नाम लिखे गए हैं, एक अच्छा डायग्राम वही होता है जिसके अंदर सारे नामों को प्रदर्शित किया जाता है, सारे भागों को स्पष्ट रूप से। तो आप ऐसा साफ सुथरा डायग्राम बनाएंगे, एरो का यूज़ करेंगे, जिस तरीके से इनको नाम दिया गया है ये भी आप अपनी शुद्धता से जांचेंगे। तो ये देखिए अपना पहला क्वेश्चन का आंसर है थ्री फेज इंडक्शन मोटर का रोटर मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। अब चलते हैं अपन देखो दूसरे क्वेश्चन पे। ये आ गया देखिए अपने जो ट्रैकिंग पैनल है वायरिंग डायग्राम ऑफ अल्टरनेटर, तो ये है अपना दूसरे का डायग्राम। आप इसके प्रैक्टिस करने के लिए अपनी ड्राइंग शीट पर इसी प्रकार से देख देख के एक दो बार जब प्रैक्टिस करेंगे तो ये दिमाग के अंदर याद हो जाएगा। ये सारे डायग्राम आप ही की जो थ्योरी, वो Engineeringdrawing की जो बुक है उसी से कॉपी किए गए हैं, उसी से देख देख के मैंने ड्रॉ किए हैं और आपके लिए तैयार किए हैं। तो आप डायरेक्ट अपनी कॉपी में भी इसको जो ड्राइंग की बुक है उसमें भी नोट कर सकते हैं, टिक लगा सकते हैं। आप जब बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो ही ड्राइंग एक ऐसा सब्जेक्ट है, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा अपना हाथ अच्छा चलेगा और साफ़ सुथरी ड्राइंग बनेगी और अपन पास हो जाएंगे और अच्छे नंबर भी प्राप्त कर सकते हैं। इसी क्रम में देखें अपना चले तीसरा क्वेश्चन था सब स्टेशन फीडर का वन लाइन डायग्राम, यानी सिंगल लाइन में सब स्टेशन फीडर को दर्शाना है। तो देखिए एक रूप रेखा में सब स्टेशन की पूरी कार्यप्रणाली आपको समझानी होगी, जैसे विद्युत का उत्पादन हो गया, जियो हो गया, केबल हो गई, अंडरग्राउंड केबल हो गई, ग्यारह के वी आ गई, ओ सी बी, फिर सिटी आ गया। इस तरीके से ये मेन ट्रांसफार्मर लगा है, ये मेन ओ सी बी है, फिर आगे जो अपना कस्टमर यानी अपनों को सप्लाई, यानी ये देखिए आप देखना चाहें तो यहाँ पे विद्युत का उत्पादन हो रहा है और अपने घर पे जो आती है वो आती है अपने टू ए कस्टमर। तो ये सारा सिस्टम अपन ने किस में दर्शाया, एक सिंगल लाइन में दर्शाया है। जो तीसरा क्वेश्चन यही था, single line diagram of sub station feeder. तो इस तरीके से क्या करेंगे अपन एक साफ सुथरा single line sub station feeder का डायग्राम बनाएंगे। इसमें देखिए सब जो नाम लिखे गए इन सब क्रम का इसी क्रम में रखना जरूरी है, तभी जाके अपना एक सफल डायग्राम बन पाएगा। चौथा क्वेश्चन देखें तो ये अपना हो गया एक कंट्रोल पैनल। देखिए इसमें भी कुछ नहीं है, जैसे कंट्रोल पैनल है तो कंट्रोल पैनल में अपन को पता है थ्री फेज वाइंडिंग, तो स्टार्टिंग से अपन देखें तो ये three phase R Y B, फिर इनका auxiliary contact, I C D P, I C T P, fuse, इन सभी का वन बाई वन क्रम रखा जाता है। यहाँ पे जो ये लगाई है ये रिले लगी है, जो कंट्रोल पैनल या कंट्रोल जो सर्किट कंट्रोल स्विच होता है उसके सीरीज क्रम में ज्वाइंट की जाती है हमेशा ही। ये आके आपने मोटर हो गई, ये इसका न्यूट्रल पॉइंट या जिसे अपन अर्थिंग पॉइंट कहते हैं। इस तरीके से आप साफ सुथरे डायग्राम प्रैक्टिस करके अपनी अच्छी ड्राइंग बना सकते हैं। तो ये था आपका आज का अपना मॉडल पेपर सेकंड। विद्यार्थियों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप अगर चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इसी तरीके वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं। धन्यवाद।